असलाम अलेकुम लिए स्टुनेट्स आज के इस लेसन में हम ब्लॉगर की कुछ बेसिक सेटिंग्स के उपर काम करेंगे इसके लिए मैं ब्रॉजर ओपन करता हूँ प्रियूस लेसन में हमने इस तरह का एक टेंप्लेट्स डाउनलोड किया था करने के बाद हमने इसे एड़ जाता हूँ अरशी देशन में हम कुछ और काम करते हैं आप मैं इसको क्लोस कर देता हूँ pagico flagr ke homepage रफ जाएन इस homepage जाने के बाद आप यहाँ पर इस बटन पर क्लिक करेंगे वह स्में more option करेंगे तो और प्रस्टॉप डॉप डॉण एक आप्शेν आजएंगे ओप्श्य में सबसे बॉर्टम में अप्पास से अपने सैटिंग फेंग करने या फिर अप हूम पेज़ बिजाएंगे आपके अपने डिर्यक्ट वर्चुलल एकडमी पर क्लिक करेंगे तो आपके पास इसतरा कि option आएंगे और यहां पर आपने सबसे डॉन जो है आपके पास settings को option आपने setting पर click करना है setting में सबसे पहले basic setting basic setting में हम देखते हैं कि हम क्या क्या करना है basic setting में सबसे पहले title तो title आपका जो virtual academy के नाम से यह जो title होता है यह आपका title हो जाएगा इसको change करना चाहो तो आप यहां से change कर सकते हो एडिट पर click करके आप नाम change करके save change करोगे तो आपका नाम change हो जाएगा इसी तरह description है description में अगर आप अपने academy के बारे में describe करना चाहते हो कि यह आपकी जो academy किस लिहाज से है उसमें क्या क्या कोर्सिस करवा रहे हो आप और इन सब चीजों के बारे में अगर अपने description देंगे तो description दे सकते हो तो description के लिए मैं यहां पर virtual academy open करता हूँ और यहां से मैं about में जाके तो कुछ यहां पर description से add कर लेता हूँ कॉपी करता हूँ control CC और यहां पर जाकर में से control भी करके पेस्ट कर जेता हूँ तो कह रहा है maximum जो है तो 500 ट्रेक्टर होने चाहिए तो आप पता नहीं कि मेरी कितने नहीं करेक्टर हैं लेकिन सेफ चेंज आप करूंगा पता चल जाएगा कि कह रहे है आपके जो हैं तो must be add तक्रीवन 500 से ज्यादा क्रेक्टर है तो मैं यहां से क्या करता हूँ इसको डिलीट करके अब दिखता हूँ जरह और क्या आप हो गैट तो 500 से ज्यादा नहीं होना चाहिए अब यहां पर प्राइवेसी प्राइवेसी में क्या है कि आप चाहते हैं कि आपका यहां पर देखिए कह रहा है add your blog to our listing आप चाहते हैं कि आपका जो यह ब्लॉग है यह ब्रॉजर में या सर्च इंजिन में आप इसी सर्च कर सको तो आपने इसको yes करने है इसकी more अपने details देखने के लिए आप यहां पर क्लिक करके देख सकते हैं तो यहां पर कह रहा है कि a listed blog may be linked to from blogger.com such as the blogger home page and next blog हम इसके यह सिर्ड रखने इसी रहा है Let search engine find your blog आप चाहते हो कि आपका search engine जैसे chu возь 59 अप ब्लॉग से ब्लिदा है यहूं सर्च इंजिन आ जयता है इसी तरा Microsoft search search engine है search headquarters करते हैं जब मैं यहाँ पे गूगल प्रेस करते हूं कि तो यह Google आ जाता है Google एक search engine है इस्य तरह आप Yahoo.com करते हो तो यह सर्च engine है क्लिक करतों मैं देखीग तो सभसे पापुलर जाता है आपके पास Google है तो यह search engine आता है इसे तरह Microsoft search मांक्रोसॉफ का सर्चिंगे कर फेकिन है स्वी इसे तरह और सर्च इंजन और संसेंटी बिंग카 सुझाथ बिंगいきます दो आप सर्च इंजन जाना ए तो आप इसी तरा कोड़idoiden जो है आप उस search engine की मदद से अगर आप चाहते हो कि आपका आपकी virtual academy जो है यह आपका यह ब्लॉक है तो यह search engine इसको support करें तो आपने इसको yes करना है तो इन दोनों चीदों को आपने no नहीं करना इनको yes करना है तो by default इसी तब publishing में आप चाहते हैं कि ब्लॉक एड्रेस को चेंज करना चाहें तो आप यहां से एडिट पर क्लिक करके आप चेंज कर सकते हैं लेकिन याद रखें कि अगर आपने ब्लॉक का एड्रेस चेंज किया तो काफी सारे स्टूडेंट से काफी सारे लोग होते हैं जो आप अभी तुमें चेंज करों तो से कोई फर्क नी पड़ेगा क्योंकि मैंने अभी तक में दो तीन दिन वे ब्लॉक बनाए हुए अगर आप इस पर महीना दो महीने काम करने के बाद चेंज करते हैं तो आपको इसका लॉस यह होगा कि आप यू समझे कि आपने वो दो महीने पहले जो काम किया था वो सारा का सारा जाया हो गया और आपने न्यू एक लॉफ बना दिया तो आप अगर यह चेंज करने अडर्स तो यह पहले ही चेंज करेंगे तो इसमें आपका नुफसान है तो डारेक्ट के है कि जब तक पूरा अडरेस नहीं लिखोगे तो इस सर्च नहीं होगा और आप चाहते हो कि जस्ट आप लगर आप लिखो वर्चुल एक आप लिए तो वह ब्लगर में आजए तो इसके लिए SEO करनी पड़ती है जो कि बहुत ज़दा टाइम लगता है इन अपने ब्लोग में आप चाहते हो कि कोई और भी आपके ब्लोग पर काम करें में आपने एक अपने टीम बनानी है तो आप यहां पर एड़ कर सकते हैं तो आपने वो लोग एड़ करने जिन पर आपको ट्रस्ट हो आप उन लोगो एड़ कर सकते हो आपका भाई आ जाता है आपकी sister आ जाती है wife आ जाती है इन फ्लोंग को आप एड कर सकते हैं जिन पर आपको trust हो आप उनको add कर सकते हैं add author पर click करके यहां पर आपने name लिखने है जैसे में लिखते हूं जिस दैमोर पर भीज़ ग्मेल.com और इस author को मैं invite करता हूं अब यहां पर जी author को इसने बेज़ दिया अब अगर हम जी मेल अपने open करता हूं कि दूसरे browser में open करता हूं जी मेल यह नों के यहां पर गूई जी मेल open के हैं अब मुझे mail आ गया होगा तो तैमूर पर वेसके नाम से mail आ गया होगा और वहां पर मैसे sign in with different account, add account तैमूर पर वेस, email देता हूं अपना password देता हूं तो यहां पर मुझे mail आ गया होगा कि आपको इस blogger में आपको add किया गया है तो आप देखें वर्चुल अकैडमी कहा रहा है देखें यू है इन्वाइटे टू कंट्रिब्यू टू वर्चुल अकैडमी देख सकते हैं अब इसको आपने इस एंविटेशन को आपने accept करना है अब अब अपनी ब्लॉग जैन कर लिया अब साइन करें ब्लॉग टैटल है वर्चुल अपने साइन करना है अग्सेप्ट करने तो अब डिरेक्ट ब्लॉगर के डेश वोड में आगे देख सकते हैं अब आपके पास यहां पर देखें एक तो मैंने खुद भी बिनाया था यह व्लॉग और यहां पर यहां पर देखें जरा तो आपके पास कि यहां पर आप लोगाप्र ऑव्लॉगर कीश पर लॉगए ने हरा तो यहां पर देखेंघर तो यहां पर आपस कम आपन he एक तो यहां पर इसकी थोड़ी डिस्क्रिप्शन आगी है और दूस्तरा आपके पास यहां पर दिखें तो यह मेरे पास एड़ हो गया है अब इस ताइड कर सकते हैं आप उन बंदों के आड़ करें जिन पर आपको ट्रस्ट है और कि तो यहां पर जी मैं भी add हो चुक हुद क्लिक करें ऑपन ल marcow परž & इस्कोषे करें आप में उसा डेस क्राइड कर सकते हैं तो पोस्टिंग कर सकते हो सारे काम कर सकता हूँ फिर टरह व्लाइट को पड़ सके और व्लग क्याद कुंसे लोग पर स्कें citrus हम लोग पड़ सकें अप पबलिक अब चाहते हैं कि 2023 ऑंचे पर अपर प्राइबेट करना चाहते हैं आप इसे उतर जिनको आप कुछ एहर क्रण चाहें जिनको आप णे पर स्कें और आपने कुछ address यहां पर देदेने लिखने आप चाहते हैं सरफ और सरफ यह address इस ब्लॉग को पढ़ सकें तो आप पर सकते हैं अब यहां पर सारी काम करने के वाद अपनी हां पर करना है और description चुके बहुत बड़ी है तो मैं यहां पर कर सकता हूँ इसको edit पर क्लिक करके इसको मैं delete कर देता हूँ इस पैड़र पर क्लिक करता हूं और इसको क्या करता हूं और अब मैं इसको क्या करूंगा यहां से सेव चेंज और यहां से आपका यह सेव हो चुक है सारा अब इसकी सेटिंग जो आपको बस आगे हैं सारी अब इन सेटिंग्स के बाद आपने और क्या करना है इस बैसिक सेटिंग थी बैसिक सेटिंग वाथ पोसट अनों ईस्प मेंट्स ये इस आपने करनी है तो यह आप इन்शालाई नेक्स लेसन इस पे काम करेंगे तब सक अपना ख्याल रखेगा और के मुझे वर्चुल खैडमी में आप रिजिस्टर होने के लिए वीडियος और रिजिस्टर कॉर्स करने का फाइद है कि आपको 100 प्रसंट फ्री सब्सक्राइब करें अपको ठासे हैं यहां पर सर्टिफिकेट प्रिच्व कि तो आप यहां पे आके हॉम पेज पे आपको जो वीडियो दीगी है फ्री रिजिस्ट्रिशन प्रोसेस के लिए तो आपके वीडियो ज़रूर देखें और अगर कम्प्लीट इंट्रोडेक्शन देखना चाहते हैं वर्चुल कैर्मिक का तो यह वीडियो देखें